आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एकदम न्यू tasty nashta recipe. इसे बनाने के लिए हमें चाहिए पोहा। तो मैंने यहाँ पर ये आधा कप पोहा लिया है, जिसे एक बोल में डाल दिया है। अब हमें इसमें डालना है पानी और इसे अच्छे तरीके से धोना है ताकि इसे इसमें जो भी गंदगी है वो सब निकल जाए। तो पानी डालकर अच्छे तरीके से इसे वॉश करेंगे। आपको कम से कम दो से तीन बार इसे धोना है ताकि इसे पोहा में जो भी गंदगी होगी वो सब दूर हो जाएगी। ये देखिए जो पानी है ना वो कितना क्लाउडी हो गया है, काफ़ी सारी गंदगी निकली है। इसे हटा देते हैं पानी को। और यहाँ पर अब मैंने पोहा को दो तीन बार अच्छे से धो लिया है। अब आपको क्या करना है, इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा पानी, बहुत थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे हम पाँच मिनट के लिए साइड में रख देंगे ताकि इसे पोहा जो है वो अच्छे से फूल जाए। तो इसे अलग रख देते हैं। और अब यहाँ पर ये मैंने लिया है एक मिक्सी का जार। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक प्याज। प्याज को मैंने रफली चॉप्ड किया है और साथ ही इसमें जा रही हैं तीन से चार लहसुन की कलियाँ और तीन इंच अदरक। अदरक को भी टुकड़ों में कट कर लिया है। और अब हम जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे पीस कर तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पर प्याज, लहसुन, अदरक सब कुछ मैंने पीस के तैयार कर लिया है। और अब जो पोहा हमने पाँच मिनट के लिए भीगने के लिए रखा था ना, फूलने के लिए, उसे हम इसमें डाल देंगे क्योंकि पोहा अच्छे से फूल चुका है। देखिए, अगर आप प्याज लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं ना, तो आप क्या कीजिएगा, पोहा मिक्सी के जार में डालिएगा और उसमें थोड़ी सी अदरक डाल देना। बस इन दोनों को ही थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेना। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है एक चौथाई कप पानी और अब जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पर पोहा को भी मैंने पीस कर तैयार कर लिया है, दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए, बस अब इस पेस्ट को हमें डालना है बोल के अंदर। एकदम फाइन पेस्ट मैंने बनाकर तैयार किया है। फूला हुआ पोहा है तो बहुत ही अच्छे से पिस जाता है। तो ये मैंने एक बोल में इसे निकाल लिया है। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो जैसे मैंने आपको बताया उस तरीके से बिना प्याज लहसुन के भी ये नाश्ता बना सकते हैं। अब यहाँ पर ये जो मिक्सी के जार में लगा रह गया है वो सारा हम इस तरीके से निकाल लेंगे। और इसमें आप कुछ वेजिटेबल्स हम ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैंने लिया है एक आलू। आलू ये कच्चा है, कच्चे आलू को सबसे पहले आपको छील लेना है। पील आउट कर लीजिए इसे। और अब इसके बाद आपको एक ग्रेटर लेना है और ग्रेटर की हेल्प से आपको आलू को घिस लेना है। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं घिसें, इसे बारीक घिसना है आपको। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो यहाँ पर ये जो आलू है इसे हमने घिसकर तैयार कर लिया है। इसके बारीक बारीक लच्छे हमने बना लिए हैं। और अब ये जो आलू के लच्छे हैं इन्हें हम उस घोल के अंदर डाल देंगे जो हमने तैयार किया है। तो डाल देते हैं इसे। और साथ में अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए टमाटर। तो ये टमाटर डाल दिए हमने।
और अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई दो हरी मिर्च, साथ ही इसमें जाएगा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप सूजी। सूजी मोटी बारीक जो भी आपके पास हो वो आप ले सकते हैं। अब सूजी डालने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी कुछ मसाले। तो सबसे पहले इसमें जा रहा है एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जा रहा है लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच मैंने डाल दिया है हल्दी पाउडर। ये सिर्फ कलर के लिए डाला है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो स्किप कर दें। आधा चम्मच नमक डाल दिया है और आधा चम्मच ही डाला है आमचूर पाउडर। अब सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। अगर आप आमचूर पाउडर नहीं डालना चाहते तो नींबू का रस डाल सकते हैं। मसाले इसमें आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। ये अभी काफ़ी गाढ़ा है तो थोड़ा सा पानी मैं इसमें और ऐड करूँगी। तो ये मैंने लगभग टू टेबल स्पून के करीब पानी और डाल दिया है। अब पानी को इसमें अच्छी तरीके से आप मिक्स कर दीजिए। अब इस नाश्ता को और भी अच्छा टेस्ट देने के लिए हम इसमें एक स्पेशल तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पर गैस पर मैंने तड़का पैन रखा है और इसमें जा रहा है वन टेबल स्पून ऑयल। ये ऑयल डाल दिया। अब ऑयल को होने दीजिए गर्म। जब ऑयल गर्म हो जाए तो डाल दीजिए एक चम्मच राई और एक चम्मच जा रही है चना दाल, एक चम्मच ही इसमें जा रही है उड़द की दाल। और अब हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ते। तो यहाँ पर मैंने सात आठ कड़ी पत्ते लिए हैं और इस तरीके से तोड़कर इन्हें हम ऑयल में डाल देंगे। अब सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से हमें भून लेना है। ये जो दाल हमें दिखाई दे रही है ना, इनका कलर चेंज हो जाएगा तब तक हम इन्हें भूनेंगे। तो हल्का गोल्डन होने देते हैं इन्हें। अब ये देखिए दाल वगैरह अच्छे से भुन गई है, अच्छा गोल्डन कलर आ चुका है। तो बस तड़का तैयार है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। अब इस तड़का को हम बोल में इस तरीके से डाल देंगे और अब इसे आपको मिक्स करना है। तड़का गर्म है इसलिए चम्मच से मिक्स करें। अब तड़का तो हमने इसमें अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है, लेकिन जो सूजी है अभी उसका फूलना बाकी है। तो अब आपको क्या करना है, इसे कवर कर देना है और 10 मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दें और 10 मिनट बाद हम इसे नाश्ता बनाएंगे। तो अब यहाँ पर 10 मिनट बाद हम इसे ओपन कर लेते हैं और अब आपको इसमें ऐड करना है आधा चम्मच बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डालने के बाद इसे अच्छे तरीके से मिक्स करें। बेकिंग सोडा यानी कि मीठा सोडा। बेकिंग सोडा डालने से नाश्ता अच्छा फ्लफी बनके तैयार होगा। अब ये बैटर नाश्ता बनाने के लिए पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। तो अब यहाँ पर गैस पे मैंने रखा है एक पैन और इसमें मैं एक चम्मच ऑयल डाल रही हूँ। आप पैन की जगह पर तवा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस ऑयल को इस तरीके से हम पैन में फैला देंगे, पैन को अच्छे से चिकना कर लेंगे।
अब पैन को अच्छी तरह गर्म होने दें। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ लो रखा है, हाई फ्लेम आपको नहीं रखना है। और जब पैन गर्म हो जाए तो आपको ये बैटर पैन में डालना है और इस तरीके से इसे शेप देनी है। एकदम गोल गोल शेप दे दीजिए, बहुत मोटा या बहुत पतला इसे नहीं बनाना है। ये देखिए मीडियम थिकनेस का इसे रखा है।
इसका साइज़ आप अपने अनुसार थोड़ा छोटा या बड़ा कर सकते हैं। मैंने बहुत बड़ा या बहुत छोटा इसे नहीं बनाया, मीडियम साइज़ बनाया है। अब इसे कवर कर दें और लो फ्लेम पर एक से डेढ़ मिनट तक इसे सिकने दें। अब डेढ़ मिनट बाद मैं इसे ओपन कर रही हूँ। ये देखिए ऊपर से ये ड्राई हो चुका है, कलर इसका चेंज हो चुका है। अब ऊपर भी हम थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे, बहुत थोड़ा सा ऑयल डालना है और बस अब हम इसे पलट देंगे। बहुत ही आसानी से पलट जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब यहाँ पैन में भी थोड़ा सा ऑयल लगा देती हूँ ताकि इसे ये दूसरी तरफ से भी अच्छी तरीके से सिक कर तैयार हो जाए। तो बस इसे डाल देते हैं। ये ऑयल लगाना ऑप्शनल है, अगर आप नहीं लगाना चाहते तो स्किप कर देना। अब इसे दूसरी तरफ से भी सिकने दें। अब आपको इसे कवर करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बिना कवर करे ही ये आसानी से सिक जाएगा। हल्का सा प्रेस करते हुए सेक लीजिए। अब इसे हमने दूसरी तरफ से भी अच्छे से सेक लिया है। अब इसे मैं आपको पलट कर दिखा देती हूँ कि ये कैसा सिक के तैयार हुआ है। ये देखिए, दिखा देती हूँ, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छा सिका है। इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरीके से सारा नाश्ता हमें बनाकर तैयार कर लेना है।
इस नाश्ता को आप सॉस या चटनी किसी के भी साथ खा सकते हैं। बहुत ही चटपटा टेस्टी नाश्ता बनके तैयार हुआ है। तो इस नाश्ता को आप भी अपने घर पर बनाइए, ये आपके फैमिली मेम्बर्स को बहुत पसंद आएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।